तो यार आज मैं आपको टॉफाइब लेक्टॉप बताऊंगा जो कि आप 40,000 के प्रेड में इन 2021 में लाक्टॉप पर चेज़ कर सकते हैं जो कि बहुत तगड़े होने वाले अगर आपने कोई हैवी सॉफटर यूज़ करना है अगर आप पढ़ते हो या पढ़ाते हो उसके अगर आपने ओफिस वर्क के लिए लेना उसके बाद अगर आपने कोई लोड़ेड फाइल पर काम करना आप सबी के लिए लैप्टॉप में बताने वालों स्टार्ट करते हैं नम्बो फाइब से बात करूं नम्बो फाइब पर यार मैंने रखी है मैं नोट्बुक 14 को तो बिल्ड बॉल्टी बहुत अगरी मिल जाते है उसके साथ साथ भी अगर आप डाटा इंट्रिस करते हो जाए अगर आपका काम कोई ऐसा आपको कीपूर पे जाधा काम करना पड़ता है आपके लिए यही बैस्ट डील हो सकते है प्लस आपको फुल स्टी प्लस इसके साथ व देखने को मिल जाता है अगर अपने गेमिंग के बलाव आपको अपको निकल जाता है तो में आपको रिकमेंट निकांगाता है विक्शन भी तो नहीं मिल रहा ना ठीक है तो इगर आपने MI के और जान है, आप जा सकते हो, मैं ऐसे नहीं कहा रहा कि आप नहीं जा सकते हो, आपको build को अल्टी बगरा बहुत अगरी मिल जाती है, design look को बगरा भी बहुत है, यह display को अल्टी भी बहुत अगरी मिल जाते हैं, लेकिन मैंने आपको minus point बता दिया, 8GB RAM मिल जाते हैं लेकिन अपकरेट आप उसको नहीं कर सकते हैं, जो कि सच में एक minus point देखने को मिल जाता है, तो आप देख लेना अगर आप रिसकिया और जाना चाहते हो, आप जा सकते हो, अभी बात कर लेते हैं, इसके थोड़ी सी main specification की थोड़ा से मैं आपको deeply बता देता हूँ, तो यह display की बातों को 14-inch full HD plus display देखने को मिल जाती है, जो कि anti-glate display है, प्रसासर की बातों को i5 10th generation के साथ देखने को मिल जाती है, तो प्रसासर बहुत अगड़ा है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD का benefit यह होता है, अगर आप data आप गरा transfer करते हो, वो बहुत जल्दी हो जाता है, as comparison किया जाए, HDD के साथ, ठीक है, graphic card की बात करूँ, आपको Intel UHD graphic card देखने को मिल जाता है, प्लस आपको MX350 भी मिल जाता है, 2GB के साथ, लेकिन उसका price आपके budget से अपर चल जाता है, ठीक है, operating system की बात करूँ, आपको Windows 10 मिल जाती है latest version 64 bit के साथ, battery की backup को 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, प्लस, आपको 65 watt का fast charger देखने को मिल जाता है, price की बात करो, आपको 41,000 के budget में MI notebook folding देखने को मिल जाएगी, तो यह main specification में आपको बता दिया, MI notebook folding के, वैसे यार laptop पूरा loaded है, लेकिन minus points थोड़ा सा आ जाता है, so that's why इसक अगर आपका कान कोई ऐसा है कि आपको 8GP RAM बहुत है, तो आपके लिए बहुत अगरा आप जा सकते हो, मैंने link परवाइड किया, आपको description box में देखने को मिल जागा, आपको आगे बात करते है, number four की, number four की बात करूं, number four पर यार मैंने रखिया HP 14 को, तो यार बहुत बंद सही कर रहा है, एंड इस से बहुत ज़्यादा सही कर रहा है, वो कैसे सही कर रहा है, आपको आगे पता चल जाएगा, लेकिन अगर मैं बात करूं HP 14 की, तो यार ये laptop आपको मतलब black color में इसका color बहुत उट करता है, मैं आपको recommend भी करना जाता हूँ, अगर आपने लेना है, तो भी black color मुझे जाथा सीट लगा, आप उसके और जा सकते हो, प्लस आपको 14 inch की display देखने को मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी, आपको i3 देखने को मिल जाता है, 10th generation के साथ, प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी, 8GB RAM भी मिल जागी, जिसको 16GB तक expandable भी कर स सकता है, आपको कोई इस्यू नहीं आने वाल ही, यार आपको i3 देखने को मिल जाता है, 10th generation के साथ, वो भी सच में बहुत जादा तक राइटिक है, आप जा सकते हो, HP Fordham के और अभी बात कर लेते हैं, थोड़ी सी में स्पैसिलिकेशन की, तो यह display की बातों को 40 inch full HD display मिल जा है, तो बही अगर आप extra pay कर सकते हो, आपको HP का ही laptop चाहिए, तो मैं आपको कहाना चाहता हूँ कि आप i3 11th generation के और चल जाए ना, वो latest processor है, उसके आप प्रतों कोई processor ही नहीं, अभी या राठीक है, storage की बात करूं, आपको 8 GB RAM मिल जाती है, आप upgrade कर सकते हो 16 GB तक प्लस आप जो dedicated graphic card होता है, उसका storage अपना होता है, 2 GB हो गया, 4 GB हो गया, 6 GB हो गया, 8 GB हो ठीक है, उसका लेना देना नहीं होता है RAM के साथ है, लेकिन जो integrated graphic card होता है, वो अपना जो storage वो लेता है RAM से, ठीक है, अगर आप मतलब आपको काम कर रहे हो, graphic card को कोई जरूरत बढ़ती है RAM की, जा, sorry storage की, तो वो RAM से ही लेगा, उसका कोई अपना storage नहीं देखने को मिलता है, तो उसको कहते है integrated, dedicated होते है, जिसकी अपनी storage होती है, like 2 GB, 4 GB, 8 GB, जितना भी मतलब होता है, ठीक है, operating system की बात करूँ, आपको Windows 10 देखने को मिल जाता है, प्लस आपको MS Office देखने को मिल जाता ह मैंने आपको बता दिया, plus मैं आपको कहा देना चाहता हूँ, अगर आप भी उन्हीं बंदों में से आते हैं, जिनको HP या Dell का ही laptop चाहिए, मैं आपको कहा चाहता हूँ, कि आप HP 4D के और जा सकते हैं, मैं आपको plus ये भी कहना चाहता हूँ, अगर आपने लेना है, HP का laptop ही है, तो भई, आपको recommend करना जाता हूँ, आप i3 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पीकर, ब्लैकर, बहुत सही लगता है, अगर कोई भी बंदा ब्लैक कलर में ले रहा है, तो भई मुझे मैं जरूर बताना कि भई, मैंने ब्लैक कल्द में लिया, लिंक पर देना चाहता हूँ कि इसका price बहुत ज्यादा से है, आपको 37,000 के budget में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाता है, प्लस इसके साथ आपको Lenovo bag भी देखने को मिल जाता है, जो कि Lenovo laptop bag है, जिसके price की मैं बात कुरा, आपको 2000 के budget range में वो bag देखने को मिल जाता है, तो आपको अंदाश् 12GB RAM मिल जाएगी, जिसको आप expandable कर जाकते हो, 12GB तक, प्लस आपको SSD देखने को मिल जाता है, तो यहार, main specification में आपको बता दिया, Lenovo IdeaPad Slim 3i क, यहार, specification के according, बहुत ज्यादा तगड़ा है, price के according, बहुत ज्यादा सही है, end बई जो bag देखने को मिल जाता है, उसका price 2000 देखने क के budget में वो bag देखने को मिलता है, तो यार, इस laptop का budget जो है, वो 35,000 हो जाता है, अगर हम उस bag को निकाल देते है, ठीक है, तो आप देख लेना, अगर आप इसकी आउजाना जाते हो, आप जा सकते हो, आगे बात करते हैं, number 2 की, number 2 की बात करें, number 2 पर यार, मैंने रखिया, Asus Zenbook Ultra 15 को अगर इस laptop की बात करूं, सबसे पहले आपको lightweight and stylish design देखने को मिल जाता है, इसके color वगारा बहुत प्यार है, आपको बहुत पसंद आने वाला है, plus Asus एक trusted brand है, top brand में से आता है, तो भाई, अगर आपने इस laptop की और जाना है, आप जा सकते हो, plus मैं आपको बता देना जाता हूं, ये 2020 model है and इसके price range की बात करूं, ये laptop आपको 41,000 या 42,000 के बढ़र में मिलेगा, but अगर आप इसको ले ले तो आपके लिए best deal हो सकते है, because आपको i3 11th generation के साथ मिलता, जो की latest processor है, इसके अपर कोई भी processor नहीं देखने को मिलता, plus आपको 8GB RAM मिल जाते, expandable आपको 16GB तक प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है, प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, कि आपको इसलिए मैं stylish design तो मिले जाता है, प्लस ये 3 colors में देखने को मिलता है, जो भी color आपको सहीं लगता है, भी आपको उसके और चाल जाना, ले डीपली थोड़ा सा पतक कर जाएगा, तो यह डिस्पले की बातों को 15.16 Full HD Plus दिस्पले मिल जाती है, जो कि 16 refresh rate के साथ आती है, पर sensor की बात को आपको i3 11th generation के साथ मिलता, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, upper grade आप 16GB तक कर जकते हो, प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाती है, त बहुत पकने वाले हो, यार, वो बहुत गंदी चीज़ है, मैं उसको recommender नहीं करता, अगर आपने लेनी है, तो बढ़ी SSD आपके लिए best लिए हो सकते है, चाहिए अगर आपने 256 ले ली ना, वो भी बहुत जाता है, अगर आपने data पकरा transfer करना है, जल्दी कर देता है, इसका प्राइज की बात करूं, मैंने आपको पहले बता दिया, कि आपको 41,000 के बज़र में या 42,000 के बज़र में ये specification के साथ, असूस वीव बुक वाल्टरा 15 देखने को मिल जाएगा, तो बही में specification तो मैंने बता दिया आपको असूस लैक्टप के अभी ज्यादा समय खराब न लेकिन अगर आप 5000 एक्स्टा पे कर सकते हो, मैं आपको recommend करना चाते हो, आप चल जाना इस से इस पायर 5 के और अगर इस laptop की बात करूं, अगर आपको i5 देखते हो, मिल जागा 10th generation के साथ, आपको 8GB मिल जाती है, जो कि आप upgrade कर सकते हो, 16GB तक आपको 5GB SSD देखने हो मिल जात अगर आपने 1080p पर वीडियो एक्टिंग करनी है, ये laptop आपके लिए perfect deal हो सकता है, और ये आपको 45,000 के बदर में मिल जागा, मैं इसका link प्रवाइड कर दूँगा, कई पर इसकी offer बगारा भी लगती रहती है, और भी सस्टे में देखने को मिल जाता है, लेकिन अभी इसकी offer करता है, नहीं देखने को मिलती है, लेकिन मैं try करूँगा, इसका link मैं provide कर दूँगा, आपको description box में देखने को मिल जागा, अगर आपने चाहोड करना है, आप चाहोड भी कर सकते हो, भी बात करते है, इसके main specification की तो display की बात करूँ, आपको 14 inch full HD plus display मिल जाती है, जो कि IPS panel display processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, प्रस आपको expandable भी कर सकते हो, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, graphic card की बातों को NVIDIA G4 MX350 देखने को मिलता है, जो कि 2GB के साथ आता है, प्रेडिन system की बात करूँ, आपको Windows 10 मिल जाते है battery की बातों को 8 hours का battery lack provide कर देता है, 8 से कम ही करेगा, अगर आपने को heavy software यूज़ करना है, 5-6 hours का ही battery backup provide करेगा, फिर अगर आप normal यूज़ करते हो, फिर आपको 8 hours का battery backup provide कर देता, उससे ज्यादा भी कर देगा, अगर आप ज्यादा यूज़ ही नहीं करोगे, तो battery जो battery है, व बात है ठीक है, price की बात करूं, आपको 45,000 के बज़र में Acer Spire 5 देखने को बल जाता है, तो main specification में आपको बता दिया Acer Spire 5 के, इसको इस budget range में number one पर इसलिए रखा भी अगर आप extra pay कर सकते हो, थोड़ा सा अगर आप extra pay कर सकते हो, आपको laptop बहुत अगरा मिल जाता है, अगर deal हो सकते है, आप इस laptop के और जा सकते हैं, अगर आपका बज़र 40,000 ही है, तो Asus के और से जो laptop बताया, वह आपके लिए best है, अगर आपका बज़र 40,000 से भी कम है, तो भई, Lenovo IdeaPad Slim 3 आई आपके लिए best deal हो सकते है, आपको 37,000 के बज़र में मिल जाता है, जो कि सच में पैसा अइस फूर्ल लाब्टप है, तो यार, अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिया जो भी आप लेना चाहते हो सभी के लिएท के मैंने परवाइड कियो है, अगर आप देखना चाहते हो, चावरना चाहते हो, जैसे भी गरना जाते हो, आपको देखने नापका सकते हो, यार, कर दो